Hello students, welcome to today's class. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से लॉजिक गेट पर बेस्ड क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। ओके, मतलब आपको कोई Boolean expression दे रखा हो और आपको बोला जाए कि इससे logic circuit को ड्रॉ कीजिए तो किस तरीके से करेंगे, ठीक है। या फिर आपको कोई circuit दिया हुआ हो सकता है और बोला जाए कि इस circuit को देख के Boolean expression को फॉर्म कीजिए। ओके, तो वो आप किस तरीके से करेंगे। वैसे लास्ट वीडियो में आपको बता चुका हूँ किस तरीके से आप circuit को बनाते हैं, लेकिन यहाँ पे हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखेंगे कि किस तरीके से आप डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। मतलब अलग अलग टाइप के एक्सप्रेशन आपको दे रखा हो तो आप उससे किस तरीके से circuit बनाएंगे, या फिर आपको circuit दे रखा हो तो आप उससे किस तरीके से एक्सप्रेशन को फॉर्म करेंगे। ओके, और ये इस चैप्टर का पार्ट थर्ड है। इससे पहले हम पार्ट वन और पार्ट टू को डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें कि हम काफ़ी सारे टॉपिक्स को डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक पार्ट वन और पार्ट टू को नहीं देखा है तो आप लोग देख लेना। मैं उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग चेक कर लेना। ओके, तो चलिए करते हैं स्टार्ट आज के इस वीडियो को और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से Boolean expression से circuit को डिजाइन करेंगे। ओके, तो यहाँ पे देखिए कुछ एक्सप्रेशन मैंने ले रखे हैं, बहुत ही सिंपल से एक्सप्रेशन लिए हैं जिससे कि आपको इजीली समझ में आ जाए। बाद में हम थोड़े बड़े एक्सप्रेशन भी लेंगे। ओके, तो चलिए पहले इनको देख लेते हैं। ओके, तो देखिए पहला एक्सप्रेशन हमारे पास में बी बार। ओके, तो बी बार का मतलब क्या है, मैं आपको बता चुका हूँ। बार का मतलब होता है not gate, तो यहाँ पे फॉर्म होगा not gate, मतलब क्या है यहाँ पे बी पास हो जाएगा not gate से। ओके, तो सिंपल है, चलिए देख लेते हैं इसको किस तरीके से बनाएंगे। ठीक है, देखिए यहाँ पे बी ले लेंगे, इस तरीके से बी लिख देंगे और बी लिखने के बाद में यहाँ पे हम not gate को बना देंगे। ठीक है, इस तरीके से not gate का सिंबल होता है, ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ठीक है, तो not gate बना देंगे इस तरीके से। उसके बाद में उसके बाद में ये बी जब पास होगा इस not gate से तो ये हो जाएगा बी बार। ठीक है, बी कॉम्प्लीमेंट कह सकते हो, बी बार कह सकते हो। ठीक है, मतलब बार लग जाता है not gate में, ये होता है। तो ये हो गया कंप्लीट हमारा फर्स्ट एक्सप्रेशन। अगर आपको कहीं पे भी बार लगा के इस तरीके से दे रखा हो कोई वेरिएबल तो आप इस तरीके से पास कर देंगे। ओके, I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब देख लेते हैं सेकंड एक्सप्रेशन को। सेकंड एक्सप्रेशन हमारे पास में ये, ठीक है, तो देखिए इसको किस तरीके से बनाएंगे। इसका मतलब क्या है, इस एक्सप्रेशन को पहले समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे ए बार बी, ठीक है, तो ए बार बी का मतलब क्या है, ए को पास करना पड़ेगा not gate से और उसके बाद में आपका है बी और ए बी के बीच में देखिए कुछ भी नहीं है, इसका मतलब एंड गेट है, तो A bar and B pass होंगे एंड गेट से। ओके, तो चलिए बनाते हैं इसका circuit. तो देखिए सबसे पहले लिख लेंगे हम ए एंड बी, ठीक है, दो वेरिएबल्स हैं तो यहाँ पे ए एंड बी लिख लेंगे एंड ए को पास करेंगे not gate से क्योंकि यहाँ पे बार लगा हुआ है, बार का मतलब होता है not gate. ठीक है, तो यहाँ पे not gate लगा देंगे, तो ए जब पास होगा not gate से तो ये हो जाएगा हमारा ए बार। ठीक है, इस तरीके से ए बार आ जाएगा। अब इसके बाद में बी से इनपुट दे देंगे, इस तरीके से एक लाइन खींच देंगे, तो ए से इनपुट ये हो गया और बी से इनपुट ये हो गया इस तरीके से। ठीक है, मतलब क्या है, ए पे हमारा बार लगा हुआ था तो ए को हमने पास कर दिया not gate से, बी पे कुछ भी लगा हुआ नहीं है तो बी डायरेक्ट इस तरीके से चला जाएगा इनपुट। ओके, अब इन दोनों को पास कर देंगे एंड गेट से क्योंकि बीच में देखिए कुछ भी नहीं है तो मतलब एंड गेट हो गया। तो पहले इस लाइन को यहाँ पे इसके बराबर में ले आता हूँ मैं। ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से लाइन बराबर हो गई। अब यहाँ पे हम बना देंगे एंड गेट। ठीक है, इस तरीके से हमारा बन गया है एंड गेट। एंड इसके बाद फाइनल आउटपुट आएगा आपका ए बार बी। ठीक है, इस तरीके से हमारा एक्सप्रेशन फॉर्म हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा circuit इस एक्सप्रेशन के लिए। ओके, I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट एक्सप्रेशन को।
तो यहाँ पे प्लस लगा हुआ है, इसका मतलब और गेट से पास होंगे दोनों, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं इसका Circuit किस तरीके से बनेगा। तो इसके Circuit को बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे ए लिख लेंगे एंड यहाँ पे बी लिख लेंगे, ठीक है। अब बी को पास कर देंगे नॉट गेट से, क्योंकि बी पे बार लगा हुआ था तो बी को पास कर दिया हमने नॉट गेट से, और ए पे कोई भी बार लगा हुआ नहीं है तो ए से इनपुट ऐसे चला जाएगा, ठीक है। इस तरीके से लाइन खींच देंगे। अब इसके बाद दोनों पास हो रहा है और गेट से, तो यहाँ पर कर देंगे हम और गेट, ठीक है। इस तरीके से और गेट को बना देंगे तो फाइनल एक्सप्रेशन आ जाएगा हमारा A plus B bar. Okay, ये एक्सप्रेशन हमारा आ गया। तो ये Circuit हो गया हमारा इस एक्सप्रेशन के लिए। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए अब थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशन को देख लेते हैं। तो देखिए हमारे सामने ये एक्सप्रेशन दे रखा है, इस एक्सप्रेशन से हमें बनाना है logic circuit को, ठीक है। Circuit डिजाइन करना है हमें इस एक्सप्रेशन से। ओके, तो किस तरीके से करेंगे तो चेक कर लेते हैं। इस एक्सप्रेशन में देखिए दो वेरिएबल्स दे रखे हैं ए एंड बी, यही वेरिएबल है इस एक्सप्रेशन के अंदर। तो वेरिएबल का मतलब है इनपुट, ठीक है। तो दो इनपुट हमारे पास में ए एंड बी, ठीक है। तो हम लिख लेंगे ए एंड बी, इस तरीके से लिख लेंगे। ओके, तो ए पे देखिए बार लगा हुआ है तो ए को हम पास कर देंगे नॉट गेट से, और बी पे भी बार लगा हुआ है तो बी भी हमारे पास होगा नॉट गेट से, ठीक है। तो यहाँ पे कर देता हूँ पहले ए को पास नॉट गेट से, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा ए बार, ठीक है, इस तरीके से ए बार हो जाएगा। फिर बी को पास कर दूंगा नॉट गेट से, तो ये हो जाएगा बी बार। ओके, इस तरीके से हमने पास कर दिया है, ए को पास कर दिया नॉट गेट से और बी को पास कर दिया, ठीक है। तो ए बार और बी बार हमारे पास में आ गया है। अब देखिए A bar and B bar pass हो रहे हैं और गेट से, ठीक है, प्लस लगा हुआ है तो यहाँ पे और गेट अप्लाई हो रहा है। ओके, तो हम इनको पास कर देंगे और गेट से, ठीक है। तो हम यहाँ पे A bar and B bar पे लगा देंगे और गेट। देखिए किस तरीके से बनाएंगे। पहले यहाँ पे एक लाइन ले लेता हूँ मैं, जिससे कि जो Circuit है वो थोड़ा छोटा बने, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके से देखिए मैंने Circuit बना दिया है। तो ये हमने बना दिया है और गेट का Circuit, क्योंकि हमारा A bar and B bar pass हो रहे थे और गेट से, ठीक है। दोनों को पास कर दिया हमने और गेट से। ओके, आई होप आपको इतनी चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा सॉल्व हो गया है ये एक्सप्रेशन, ठीक है। इतना एक्सप्रेशन हमारा ये सॉल्व हो गया है। ओके, मैं दिखा देता हूँ आपको, इस तरीके से एक्सप्रेशन यहाँ पर बन जाएगा A bar plus B bar, मतलब इतना एक्सप्रेशन हमारा सॉल्व हो चुका है। अब देखिए इस एक्सप्रेशन के ऊपर यहाँ पे देखिए एक बार लगा हुआ है, ये जो है हमारा बार लगा हुआ है, यहाँ पे देखिए ये बार है, ठीक है। मतलब इसके पूरे के ऊपर बार लगना है एक, ठीक है। तो क्या होगा, इस पूरे एक्सप्रेशन को हम पास कर देंगे कौन से गेट से, नॉट गेट से, ठीक है। यहाँ पे लग जाएगा हमारा नॉट गेट, तो हमारा पूरा यहाँ पे बार आ जाएगा। ओके, देखिए किस तरीके से लगे नॉट गेट, मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे इसी के आगे हम लगा देंगे नॉट गेट को, ठीक है। इस तरीके से हमने नॉट गेट लगा दिया तो हमारा एक्सप्रेशन बन जाएगा ये, ठीक है। यहाँ पे बार लग जाएगा, ये एक्सप्रेशन जो है इसी के ऊपर बार लग जाएगा, ठीक है। आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा। अब यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो चुका है ये एक्सप्रेशन, इतना पार्ट इस एक्सप्रेशन का कंप्लीट हो चुका है। अब बचा हमारा ये एक्सप्रेशन, मतलब इतना पार्ट हमारा बचा है, ठीक है। तो इसके लिए Circuit कैसे बनाएंगे, देखिए यहाँ पे ए पे कोई बार नहीं है लेकिन बी पे बार है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमने ए पे बार ले लिया था तो हम यहाँ से एक लाइन खींचेंगे, क्योंकि हमें चाहिए बिना बार वाला, ठीक है। तो यहाँ से हम लाइन लेंगे, किस तरीके से लेंगे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। ये लाइन लेने के बाद में हमें चाहिए बी बार, ठीक है। तो बी बार हमारे पास में ऑलरेडी है, ये बी बार आ चुका है यहाँ पे, तो यहीं से हम बी बार ले लेंगे। किस तरीके से लेंगे देखिए, यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लूंगा मैं इस तरीके से, ठीक है। और इसके बाद में देखिए इन दोनों के बीच में यहाँ पे प्लस का साइन लगा हुआ, मतलब और गेट लगा हुआ है, तो इन दोनों को पास कर दूंगा मैं और गेट से, ठीक है। इस तरीके से मैंने और गेट लगा दिया है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एक्सप्रेशन बन जाएगा ए प्लस बी बार, इतना एक्सप्रेशन हमारा बन गया है। अब देखिए इसके ऊपर भी बार लगा हुआ है, तो यहाँ पे भी हम नॉट गेट को लगा देंगे, इस तरीके से नॉट गेट लगा देंगे तो हमारे इस एक्सप्रेशन पे बार लग जाएगा। देखिए इस तरीके से हमारा बार लग जाएगा। ओके, अब हमारा कंप्लीट हो चुका है इतना एक्सप्रेशन, ये कंप्लीट कर लिया हमने, ये कंप्लीट कर लिया, ये दोनों एक्सप्रेशन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब देखिए इन दोनों के बीच में लगा हुआ है यहाँ पे प्लस का साइन, मतलब क्या है, और ऑपरेटर लगा हुआ है, मतलब और गेट से पास हो जाएंगे ये, ठीक है। तो यहाँ पे हम इन दोनों को पास कर देंगे और गेट से, मतलब इस एक्सप्रेशन को और इस एक्सप्रेशन को पास कर देंगे और गेट से, क्योंकि ये दोनों एक्सप्रेशन हमारे और गेट से पास हो रहे हैं, ठीक है। तो देखिए किस तरीके से करेंगे, यहाँ पे इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे थोड़ा सा लाइन खींच लूंगा इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से लाइन बना लूंगा और यहाँ से भी इस तरीके से लाइन ले लूंगा, ठीक है। और इसके बाद में यहाँ पे बना दूंगा मैं और गेट को, ठीक है, इस तरीके से और गेट से पास कर दिया मैंने। तो फाइनल एक्सप्रेशन मेरा बनकर तैयार हो जाएगा ये, ठीक है। देखिए, ठीक है, तो इतना एक्सप्रेशन आ चुका है हमारा, ठीक है, जो कि कहाँ तक आया है हमारा एक्सप्रेशन, यहाँ तक आया है, ठीक है, यहाँ पे हमारा एक्सप्रेशन आ चुका है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ये जो एक्सप्रेशन हमारा इतना तो सॉल्व हो चुका है, यहाँ पे इतना एक्सप्रेशन हमारा सॉल्व हो चुका है, लेकिन देखिए टॉप पे भी एक बार लगा हुआ है, एक बार ये रह गया अभी, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं हटा के दोबारा से दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पे टॉप पे बार लगा हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो पूरा एक्सप्रेशन आपका आया है ये भी पास होगा नॉट गेट से, बार का मतलब होता है नॉट गेट, तो यहाँ पे अप्लाई होगा नॉट गेट, एक नॉट गेट यहाँ पे हम और लगा देंगे। देखिए किस तरीके से करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से नॉट गेट लगा देंगे, ठीक है। तो अब क्या होगा, इस एक्सप्रेशन के ऊपर बार लग जाएगा, ठीक है, इस तरीके से हमारा बार आ जाएगा, जो कि एक्सप्रेशन आएगा हमारा यहाँ लास्ट में, ठीक है। यहाँ पे हमारा लास्ट में एक्सप्रेशन ये आ गया है। तो ये हमारा हो गया इस एक्सप्रेशन के लिए सर्किट, ठीक है, ये हमने पूरा सर्किट डिजाइन कर दिया। तो इसी तरीके से आप स्टेप बाय स्टेप सर्किट को डिजाइन करते हैं अगर आपका कोई एक्सप्रेशन दे रखा हो। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आप चाहो इस सर्किट को दूसरे तरीके से भी बना सकते हो, दूसरा मेथड भी होता है इसका एक बनाने का, जो कि लॉन्ग एक्सप्रेशन के केस में यूजफुल होता है। मतलब कोई लॉन्ग एक्सप्रेशन है तो उस केस में काफ़ी यूजफुल रहता है वो वाला मेथड। चलिए मैं उसको भी बता ही देता हूँ किस तरीके से आप उसकी हेल्प से सर्किट को डिजाइन कर सकते हैं। ओके, तो देखिए सेम एक्सप्रेशन हमारे पास में, जो एक्सप्रेशन अभी हमें सॉल्व करा था वही एक्सप्रेशन है। तो इसको दूसरे मेथड से किस तरीके से करेंगे, देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे चेक करेंगे नंबर ऑफ वेरिएबल कौन कौन से हमारे पास में, ए एंड बी दो वेरिएबल है, मतलब दो इनपुट हमारे पास। तो क्या करेंगे, इन दोनों वेरिएबल्स को लिख लेंगे। ओके, किस तरीके से लिखेंगे देखिए, यहाँ पे इस तरीके से ए लिखेंगे और ए के नीचे क्या करेंगे, एक लाइन को ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है, इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसी तरीके से बी लिखेंगे और बी के नीचे भी एक लाइन को ड्रॉ कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब चेक करेंगे इस एक्सप्रेशन को, तो ए बार है, तो ए बार के लिए ए को नॉट गेट से पास कर देंगे, ठीक है, यहाँ पे नॉट गेट लगा देंगे इस तरीके से। और नॉट गेट से पास करने के बाद में आपका हो जाएगा ए बार, और ए बार होने के बाद में ये जो आ रहा है आपका देखिए पॉइंट यहाँ पे इस तरीके से मतलब लाइन आ रही है, यहीं से एक लाइन और ड्रॉ कर देंगे नीचे को, जिससे कि अगर हमें ए बार की बाद में रिक्वायरमेंट हो तो हम इस लाइन से डायरेक्टली ज्वाइन कर देंगे। ओके, इसके बाद में बी बार है तो बी को पास कर देंगे नॉट गेट से, ठीक है, तो आपका हो जाएगा बी बार, और बी बार से भी इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, जिससे कि बी बार की रिक्वायरमेंट हो हमें बाद में तो हम इससे ज्वाइन कर सकें। ओके, अब A bar and B bar को पास करना है और गेट से, तो हम क्या करेंगे, ए बार हमारे पास में आ चुका है तो ए बार वाली लाइन से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से। ए बार वाली जो लाइन है इससे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और बी बार हमारे पास में ये आ चुका है, ठीक है, तो यहीं पे हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से, ठीक है, और इन दोनों को पास कर देंगे और गेट से, तो यहाँ पे बना देंगे और गेट का सिंबल, ठीक है, इस तरीके से और गेट का सिंबल बना देंगे। ओके, तो हमारा आ जाएगा यहाँ पे A bar plus B bar, इतना एक्सप्रेशन हमारा ये सॉल्व हो गया है। अब इस पे बार लगा हुआ है तो इसको नॉट गेट से पास कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से नॉट गेट से पास कर देंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, इस तरीके से हमारा एक्सप्रेशन बन जाएगा। ओके, तो यहाँ तक अब हमारा इतना पार्ट सॉल्व हो गया है। अब बचा है ये, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ए प्लस बी बार है, ठीक है, तो हमें सिंपल ए चाहिए, तो क्या करेंगे हम यहाँ से इनपुट ले लेंगे डायरेक्टली, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लेंगे क्योंकि हमें ए चाहिए, ए बार नहीं चाहिए। अगर ए बार चाहिए होता तो यहाँ से लेते, लेकिन हमें खाली ए चाहिए, ठीक है, तो यहाँ से हमने लाइन को ड्रॉ कर लिया है। ओके, इसके बाद में चाहिए हमें बी बार, ठीक है, तो बी बार हमारे पास में ये है, ठीक है, तो यहीं से हम लाइन को ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है, तो हमारे पास में बी बार और ए आ गया है, ठीक है, इन दोनों को पास कर देंगे और गेट से क्योंकि बीच में प्लस है तो पास कर देंगे और गेट से। ओके, तो यहाँ पे हमारा एक्सप्रेशन बन जाएगा A plus B bar. Okay, इतना एक्सप्रेशन बन गया। फिर इसके ऊपर भी बार है तो इसको पास कर देंगे नॉट गेट से, यहाँ पे लगा देंगे नॉट गेट, ठीक है, तो क्या होगा इस एक्सप्रेशन के ऊपर बार लग जाएगा। ओके, इस तरीके से हमारा एक्सप्रेशन बन जाएगा। I hope आपको समझ में आ रहा है। इसके बाद में इन दोनों को पास कर देंगे और गेट से, ठीक है, यहाँ पे देखिए और गेट लगा हुआ है तो पास कर देंगे और गेट से, ठीक है, यहाँ पे सिंपली क्या करेंगे और गेट का सिंबल बना देंगे। पहले यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से, यहाँ पे इस तरीके से कर लेंगे, उसके बाद में हम यहाँ पे और गेट को लगा देंगे। ओके, ठीक है, तो यहाँ पर हमारा एक्सप्रेशन बन जाएगा ये, ठीक है, इतना एक्सप्रेशन हमारा आ जाएगा, मतलब इतना पार्ट सॉल्व हो चुका है। ओके, इसके बाद में हमारा बचा है बस ये बार, तो क्या करेंगे इसको पास कर देंगे नॉट गेट से, ठीक है, तो ये एक्सप्रेशन हमारा कहाँ तक आया है, यहाँ तक आया ये एक्सप्रेशन, ठीक है, मैं दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पे एरो लगा हुआ है, ये हमारा यहाँ तक आ चुका है इतना एक्सप्रेशन। ओके, तो यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं नॉट गेट को, इस तरीके से नॉट गेट लगा दिया तो हमारा एक्सप्रेशन आ जाएगा ये। मतलब क्या हुआ, ये जो है हमारा फाइनल एक्सप्रेशन यहाँ पे देखिए मैच कर गया है, ठीक है, तो ये हो गया हमारा सर्किट इस एक्सप्रेशन के लिए। ओके, तो आप चाहो तो सर्किट को इस तरीके से ही बना सकते हो। ये जो मेथड मैंने आपको बताया इसके हेल्प से भी आप बना सकते हो, और ये काफ़ी यूजफुल रहता है कि जब नंबर ऑफ वेरिएबल ज़्यादा हो, मतलब बहुत ज़्यादा इनपुट होते हैं आपके, तो बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है ये वाला मेथड। तो यही मेथड मैं भी प्रीफर करता हूँ। तो आपको जो भी अच्छा लगता है मेथड वो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब नंबर ऑफ इनपुट ज़्यादा हो, मतलब आपका एक्सप्रेशन काफ़ी बड़ा हो, तो उस केस में ये मेथड काफ़ी काम आता है। ओके, तो मैंने आपको दोनों ही मेथड एक्सप्लेन कर दिए हैं, I hope आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट एक्सप्रेशन को, ठीक है, ये रहा हमारा नेक्स्ट एक्सप्रेशन। ओके, इसको देखते हैं। तो चलिए देखते हैं इस एक्सप्रेशन के लिए सर्किट किस तरीके से बनेगा। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, हम चेक करेंगे वेरिएबल कितने हमारे पास में, A B C and D. मतलब क्या है हमारे पास में फोर वेरिएबल है, मतलब नंबर ऑफ इनपुट जो है वो इसमें फोर है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लिख लेंगे ए इस तरीके से, and B C and D, ठीक है, इस तरीके से लिख लिया हमने, ठीक है। यहाँ पे स्पेस मैंने इसलिए ज़्यादा छोड़ा क्योंकि हमें रिक्वायरमेंट होगी यहाँ पे स्पेस की, ठीक है, लाइंस को ज्वाइन करने के लिए। एंड इसके बाद में देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले सॉल्व करेंगे इस एक्सप्रेशन को, मतलब इस एक्सप्रेशन के लिए सर्किट को डिजाइन करेंगे, ठीक है। तो सी एंड डी, तो सी डी के बीच में देखिए कुछ भी नहीं है, मतलब एंड गेट अप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो सी एंड डी को पास कर देंगे एंड गेट से, ठीक है। तो यहाँ से सी से इनपुट लेंगे और डी से इनपुट लेंगे, इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर दी मैंने। एंड यहाँ पे क्या करूँगा मैं, एंड गेट को अप्लाई कर दूंगा, ओके, इस तरीके से एंड गेट बना दूंगा मैं, ओके। तो यहाँ पे हमारा जाएगा सी एंड डी, मतलब क्या हुआ, सी डॉट डी, ओके। इसके बाद में देखते हैं इसको, मतलब ए बार एंड सी को, ठीक है। तो सबसे पहले ए बार का मतलब ए को पास करेंगे नॉट गेट से, ठीक है, ए को पास कर देता हूँ मैं नॉट गेट से, तो आ जाएगा आपका ए बार। अब इतना करने के बाद में हमें बनाना है ये पूरा एक्सप्रेशन, मतलब ए बार डॉट सी, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, मतलब एंड ऑपरेटर अप्लाई हो रहा है, तो ए बार हमारे पास आ चुका है, ठीक है। तो यहीं से हम आगे को बढ़ा देंगे थोड़ी सी लाइन को, ठीक है। एंड इसके बाद में चाहिए हमें सी, तो सी को ले लेंगे यहाँ से, इस तरीके से हम लाइन को ड्रॉ कर लेंगे यहाँ से, ठीक है। जो सी है इसी से इनपुट ले लेंगे इस तरीके से, और इन दोनों पर अप्लाई कर देंगे एंड गेट को, ठीक है। इस तरीके से एंड गेट को अप्लाई कर देंगे तो हमारा आ जाएगा ए बार डॉट सी, ठीक है, इस तरीके से आ जाएगा। कुछ नहीं है यहाँ पे, मतलब डॉट लगा हुआ है, ओके। इसके बाद में हमें चाहिए बी सी, ठीक है। तो बी सी के लिए क्या करेंगे, बी हमारे पास में ये रहा, ठीक है। तो यहाँ से इनपुट ले लेंगे इस तरीके से, एंड हमें चाहिए सी, तो इस तरीके से सी से इनपुट ले लेंगे, सी हमारे पास ऑलरेडी है तो यहाँ से इनपुट ले लेंगे। एंड इन दोनों के बीच में भी एंड गेट अप्लाई हो रहा है, तो यहाँ पे एंड गेट को लगा दूंगा मैं, ओके। तो हमारा आ जाएगा बी सी, ओके। अब बनाएंगे सर्किट इस एक्सप्रेशन के लिए, यहाँ पे हमारा ए बार बी डी, ठीक है। तो ए बार हमारे पास में ऑलरेडी है, ये हमारे पास में ए बार, ठीक है। तो यहीं से हम इनपुट ले लेंगे इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से इसमें से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। और इसके बाद में चाहिए हमें बी, तो बी हमारे पास में है, ठीक है। तो बी से इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर ली। एंड इसके बाद में चाहिए हमें डी, तो ठीक है, डी से लाइन ले लूंगा मैं इस तरीके से, ठीक है। यहाँ से मैंने लाइन ले ली, तो तीनों इनपुट आ चुकी हैं, तो तीनों को पास कर दूंगा मैं एंड गेट से। देखिए यहाँ पे कुछ भी नहीं है, मतलब एंड गेट अप्लाई हो रहा है, ठीक है। तो एंड गेट अप्लाई कर दूंगा तो मेरा आ जाएगा यहाँ पे A bar B D, okay. इस तरीके से एक्सप्रेशन बन जाएगा। इसके बाद में हमें चाहिए ए बी बार डी, ठीक है। तो ए बी बार डी का मतलब क्या है, ए चाहिए हमें जिसमें कि बार लगा हुआ ना हो, तो ए के लिए हम यहाँ से लेंगे डायरेक्टली, ठीक है, इस तरीके से इनपुट लेंगे इसे। इसके बाद में चाहिए हमें बी बार, तो देखिए बी बार हमारे पास में नहीं है, तो हम क्या करेंगे, बी को पास करेंगे नॉट गेट से, ठीक है। तो इस तरीके से मैं पास कर दूंगा बी को नॉट गेट से, यहाँ पे मैंने पास कर दिया, देखिए यहाँ से अटैच कर दिया इस लाइन से, और यहाँ पे नॉट गेट अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो यहाँ से मैं इनपुट इस तरीके से कर लूंगा, ओके। तो मेरे पास ए आ गया एंड बी बार भी आ गया। इसके बाद हमें चाहिए डी, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने लाइन ड्रॉ कर दी है, ये देखिए डी के लिए ऑलरेडी यहाँ पे लाइन है जो कि हम इस गेट में दे रहे थे, तो यहीं से मैंने इनपुट इसमें दे दिया है, ठीक है, यहीं से ज्वाइन कर लिया है, तो मेरा ये इनपुट चला जाएगा इसमें, ठीक है। तो इनको पास कर दूंगा मैं एंड गेट से, इस तरीके से एंड गेट से पास कर दूंगा, ओके। तो यहाँ पे एक्सप्रेशन आ जाएगा A B bar D, okay. अब इसके बाद में देखिए यहाँ पे सब में प्लस लगे हुए हैं, मतलब आपका और गेट लगा हुआ है, ठीक है। तो इन सबको पास कर देंगे हम और गेट से, ओके। तो किस तरीके से करेंगे, पहले इन लाइंस को थोड़ा थोड़ा बढ़ा देता हूँ मैं इस तरीके से, देखिए इस तरीके से ऐसे ले लेता हूँ, यहाँ से भी इस तरीके से ले लेता हूँ एंड यहाँ से इस तरीके से एंड यहाँ से इस तरीके से कर देता हूँ लाइन को एंड यहाँ से इस तरीके से। ओके, तो सारे इनपुट आ गए मेरे पास में वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, तो फाइव इनपुट हो गए हैं। अब इन पांचों को पास कर दूंगा मैं और गेट से। देखिए one two three four five, ठीक है, तो फाइव होगा तो पास कर देते हैं यहाँ पे और गेट से। इस तरीके से और गेट अप्लाई कर देंगे। ओके, तो फाइनल एक्सप्रेशन क्या बनेगा यहाँ पे, यहाँ पे देखिए मैंने एक्सप्रेशन लिखा नहीं है, फाइनल एक्सप्रेशन हमारा यहाँ पे बन जाएगा ये। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी एक्सप्रेशन को अगर आप दूसरे मेथड से करना चाहते हैं जो मैंने आपको बताया था, तो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए उससे आपको शायद ईजी लगेगा ये। देखिए मैं करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए सेम एक्सप्रेशन यहाँ पे है, ठीक है। तो इसको किस तरीके से करेंगे देखिए, इसके लिए क्या करेंगे, सिंपली मैंने आपको बताया था क्या करना है, चेक करना है वेरिएबल्स। तो यहाँ पे हमारे पास में वेरिएबल है ए बी सी डी, मतलब चार वेरिएबल है, मतलब नंबर ऑफ इनपुट जो है वो चार है हमारे पास, ठीक है। तो किस तरीके से करेंगे, फोर लाइन है ड्रॉ कर लेंगे। पहले लिखेंगे वेरिएबल्स के नेम, ठीक है। यहाँ लिखता हूँ मैं ए एंड बी लिखता हूँ एंड सी एंड डी, ये चार वेरिएबल हैं, चारों को मैंने लिख दिया है। ओके, तो यहाँ पे ए के नीचे एक लाइन ड्रॉ कर लूँगा मैं इस तरीके से, बी के नीचे भी लाइन ड्रॉ कर दूंगा एंड सी के नीचे भी एंड डी के नीचे भी। ओके, इस तरीके से लाइन्स को ड्रॉ कर देंगे। तो सबसे पहला एक्सप्रेशन हमारा सी डी, तो सी से एक इनपुट लूंगा इस तरीके से और डी से एक इनपुट लूंगा इस तरीके से, ठीक है, और दोनों को पास कर दूंगा एंड गेट से, ठीक है। इस तरीके से एंड गेट से पास कर दिया तो हमारा एक्सप्रेशन बन जाएगा सी डी। ओके, इसके बाद मैं ए बार सी, ठीक है, तो ए को पास कर दूंगा नॉट गेट से इस तरीके से, तो आ जाएगा ए बार, और यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा इस ए बार के लिए, जिससे कि ए बार की जब भी रिक्वायरमेंट होगी तो इस लाइन से ज्वाइन हम कर देंगे। ओके, ये लाइन ड्रॉ कर दी। तो अब देखिए ये एक्सप्रेशन बनाना है, तो हमारे पास में ए बार आ चुका है, तो ए बार से एक लाइन ड्रॉ कर लूंगा मैं डायरेक्टली इस तरीके से। ओके, और सी चाहिए मुझे, तो सी से लाइन ड्रॉ कर लूंगा इस तरीके से, और इन दोनों को पास कर दूंगा एंड गेट से। ओके, इस तरीके से, तो हमारा आ जाएगा ए बार सी। ओके, इसके बाद में बी सी चाहिए, तो बी यहाँ से ले लूंगा इनपुट इस तरीके से, और सी हमारे पास ये है, तो यहाँ से इनपुट ले लूंगा इस तरीके से, और इनको पास कर दूंगा एंड गेट से। ओके, तो आ जाएगा हमारा बी सी। इसके बाद में चाहिए हमें ए बार, तो ए बार हमारे पास ऑलरेडी है, तो ए बार से एक लाइन ले लूंगा इस तरीके से, फिर बी चाहिए तो बी से एक लाइन खींच लूंगा इस तरीके से, फिर डी चाहिए तो डी से यहाँ से लाइन ले लूंगा इस तरीके से। ओके, तीन इनपुट आ गए, तीनों को पास कर दूंगा एंड गेट से। ओके, तो आ जाएगा ए बार बी डी। इसके बाद चेक करेंगे इसको, ठीक है, तो हमें चाहिए ए जो कि बिना बार का हो, ठीक है, तो हम यहाँ से लेंगे इनपुट डायरेक्टली बिना बार वाले से, ठीक है, इस तरीके से इनपुट लेंगे क्योंकि हमें बिना बार वाला चाहिए, ठीक है, अगर बार वाला चाहिए होता तो इससे कनेक्ट करते, ठीक है। इसके बाद में चाहिए हमें बी बार, ठीक है, तो बी बार हमारे पास में नहीं है तो बी को पास कर दूंगा नॉट गेट से, ठीक है। इसके बाद में यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर दूंगा इस तरीके से। ओके, और अब हमारे पास में बी बार आ चुका है तो इससे एक इनपुट ले लूंगा मैं इस तरीके से। ओके, तो अब हमारा आ गया है ए एंड बी बार। इसके बाद हमें चाहिए डी, तो डी के लिए इनपुट यहीं से ले लूंगा डायरेक्टली मैं, ठीक है, तो यहाँ पे इस तरीके से लगा दूंगा और इसके बाद मैं इन तीनों को पास कर दूंगा एंड गेट से। ओके, तो यहाँ पे एंड गेट लगा दिया मैंने। ओके, तो हमारे यहाँ पे एक्सप्रेशन बन जाएगा ए बी बार डी, ठीक है, ये मैंने लिखा नहीं है यहाँ पे, ठीक है, इसलिए मैं यहाँ पे इस तरीके से लिख दे रहा हूँ। ओके, इसके बाद में इन सबको पास कर देंगे और गेट से, ठीक है, तो इस तरीके से पहले लाइंस को बढ़ा लेते हैं थोड़ा थोड़ा, इस तरीके से कर लेते हैं, ठीक है।
एंड इसको पास कर देते हैं और गेट से, इस तरीके से और गेट लगा देते हैं। तो ये हमारा circuit बन गया है इस एक्सप्रेशन के लिए। I hope आपको समझ में आ गया होगा। दोनों ही मेथड से मैंने आपको करके दिखा दिया है, जो भी आपको अच्छा लगे उससे आप कर सकते हैं। तो अब देखते हैं कि अगर आपको किसी पर्टिकुलर गेट से कोई circuit बनाने के लिए आता है, मतलब कोई एक्सप्रेशन दे रखा हो और आपसे बोला जाए किसी पर्टिकुलर गेट से ही बनाना है ये, तो वो किस तरीके से करेंगे। ज़्यादातर NAND या फिर NOR gate से आपको बोला जाता है इस तरीके से करने के लिए। ओके, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये देखिए ये रहा क्वेश्चन, इसको देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, draw a logic circuit of the following expression using only NAND gates. मतलब क्या है, इस एक्सप्रेशन के लिए आपको circuit बनाना है सिर्फ NAND gate का यूज़ करके। ओके, तो ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं, NAND gate दे रखा हो या NOR gate दे रखा हो, दोनों ही सिचुएशन में आप क्या करोगे, देखो मैं आपको समझा देता हूँ किस तरीके से आप इसके लिए circuit बनाओगे। तो इस क्वेश्चन में NAND gate से बोला गया है, तो मैं आपको NAND gate से बना के दिखाता हूँ। देखिए क्या होगा, यहाँ पे एक्स हमारे पास में, वाई है एंड जेड है, थ्री वेरिएबल्स हमारे पास में है। ठीक है, तो क्या करेंगे हम यहाँ पे लिख लेंगे एक्स, ठीक है, और यहाँ लिख लेंगे वाई। ठीक है, तो एक्स एंड वाई के बीच में देखिए डॉट लगा हुआ है। अब यहाँ पे डॉट का मतलब क्या होता है, एंड गेट, लेकिन यहाँ पे बोला गया है आपको NAND gate से, तो आपको इस चीज़ से कंफ्यूज नहीं होना है कि यहाँ पे डॉट लगा हुआ है या प्लस लगा हुआ है। जब NAND gate या NOR gate किसी पर्टिकुलर गेट से आपको बोला जाए तो वहाँ पे आपको circuit सिर्फ NAND gate का ही बनाना है, मतलब आपको किसी और गेट का circuit नहीं बनाना है। ओके, तो यहाँ पे बनाते हैं NAND gate का circuit. ठीक है, यहाँ से एक इनपुट लेंगे एक्स से, ठीक है, और वाई से इनपुट लेंगे और यहाँ पे हम बना देंगे NAND gate के circuit को। ठीक है, इस तरीके से NAND gate का circuit ही हमने बना दिया है। ओके, अगर यहाँ पे कंडीशन नहीं दे रखी होती NAND gate वाली, तो यहाँ पे हम क्या बनाते हैं, एंड गेट लगाते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो अभी हमने क्या करा है, NAND gate को लगा दिया है, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है सिर्फ NAND gate का यूज करके ही आपको circuit डिजाइन करना है। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये इतना पार्ट सॉल्व हो गया है। अब देखिए यहाँ पे दूसरा पार्ट दे रखा है जहाँ पे कि वाई डॉट जेड दे रखा है। ठीक है, तो वाई से एक इनपुट ले लेंगे हम, वाई हमारे पास में ऑलरेडी है तो यहीं से एक इनपुट ले लेंगे इस तरीके से। ठीक है, एंड जेड के लिए अलग इनपुट लेंगे, तो यहाँ पे पहले लिख देता हूँ जेड। ठीक है, इस तरीके से मैंने जेड लिख दिया। इसके बाद यहाँ से इनपुट ले लेंगे और इन दोनों को पास कर देंगे फिर से NAND gate से, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ NAND gate का यूज़ करना है तो NAND gate से पास करेंगे, अदरवाइज हम क्या करते हैं एंड गेट का यूज़ करते हैं, लेकिन अभी मैंने यहाँ पे NAND gate को लगा दिया है। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद में देखिए यहाँ पे बीच में आपका प्लस ऑपरेटर लगा हुआ है, मतलब यहाँ पे और गेट लगा हुआ है। तो इस केस में भी ये एक्सप्रेशन और ये एक्सप्रेशन आपका और गेट से पास नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे NAND gate का यूज़ बोला गया है, तो आपको सारा काम NAND gate से ही करना है। ऑपरेटर कुछ भी हो, आपको सिर्फ NAND gate ही अप्लाई करना है। इस चीज़ को बस आप ध्यान रख लीजिए। ठीक है, ये मैं आपको सिंपल सा तरीका बता रहा हूँ कि जब भी आपको NAND gate या NOR gate से बोला जाए तो सिर्फ आपको उस गेट को ही बनाना है। ओके, तो यहाँ पे इन दोनों को पास कर देंगे NAND gate से, क्योंकि हमारे पास में एक्स डॉट वाई आ चुका है और वाई डॉट जेड आ चुका है। देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको, यहाँ पे यहाँ आ गया हमारा एक्स डॉट वाई और यहाँ आ गया वाई डॉट जेड। ओके, ये एक्सप्रेशन हमारे पास आ गए हैं, तो इनको पास कर देंगे हम NAND gate से। देखिए किस तरीके से करेंगे, पहले यहाँ पे इसको लाइन को इस तरीके से ले लेता हूँ और इसके बाद मैं इस लाइन को इस तरीके से ले लेता हूँ, जिससे कि जो circuit है वो थोड़ा छोटा बने।
ओके, इसके बाद मैं यहाँ लगा देता हूँ NAND गेट का circuit इस तरीके से। ओके, तो फाइनल एक्सप्रेशन हमारा यहाँ पे ये आ जाएगा इस तरीके से, x dot y plus y dot z. इस तरीके से हमारा circuit बन गया है इस एक्सप्रेशन के लिए using NAND gate only. Okay, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। जब भी आपको NAND गेट या NOR गेट से बोला जाए तो आपको सिर्फ उसी गेट को ड्रॉ करना है और किसी गेट को ड्रॉ नहीं करना है। ओके, यहाँ पे देखिए NAND गेट दे रखा है, अगर आपको NOR गेट दे रखा होता तो यहाँ पे सब में NOR गेट के सिंबल आ जाते, सब जगह पे NOR गेट लग जाता। अब एक चीज़ और बता दूँ मैं आपको यहाँ पे, सपोज कि आपके पास में सिंगल इनपुट होता, सपोज कि ए है, अगर आपको सिंगल इनपुट को पास करना होता NAND गेट से तो आप किस तरीके से करते हैं, NAND गेट होता या NOR गेट होता, सिंगल इनपुट होता और उसको आपको पास करना हो NAND गेट या NOR गेट से तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए किस तरीके से करेंगे, देखिए मैं यहाँ दिखाता हूँ आपको। इस तरीके से आपको एक लाइन खींचनी है, इसके बाद में यहाँ पे इस तरीके से आपका इनपुट रहेगा, ठीक है, इस तरीके से रहेगा एंड इसको लाइन को इस तरीके से ड्रॉ कर देना है एंड then यहाँ पे आपका NAND गेट का circuit बना देंगे आप इस तरीके से, ठीक है। ये देखिए प्रॉपर नहीं बन पा रहा है, लेकिन आप लोग समझ जाना कि सिंगल इनपुट होगा तो इस तरीके से आपको कर लेना, मतलब उसी सिंगल इनपुट में से दो इनपुट जनरेट कर लेने हैं, मतलब इस तरीके से दो इनपुट बना लेने हैं, उसके बाद में जो circuit है उसको बना देना है, जैसे आपका circuit बनता है उस तरीके से हम circuit को बना देंगे। ओके, I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किसी पर्टिकुलर गेट से अगर आपको circuit को ड्रॉ करने के लिए बोला जाए तो आप किस तरीके से करेंगे। ओके, यहाँ पे मैंने NAND का एग्जाम्पल दे दिया है, NOR के लिए मैं आपको बता चुका हूँ किस तरीके से करेंगे। यहाँ पे NOR के circuit बन जाते हैं हर जगह। ओके, तो चलिए अब देखते हैं कि अगर आपको circuit दे रखा हो और उससे आपको बोला जाए कि एक्सप्रेशन बनाओ, ठीक है, मतलब circuit आपके पास में गिवन हो इस तरीके से और आपको बोला जाए कि ये एक्सप्रेशन फॉर्म करो इस circuit को देख के, तो एक्सप्रेशन किस तरीके से करेंगे, ठीक है, तो इसके भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास में circuit है और आपको बोला जाए इस circuit को देख के एक्सप्रेशन फॉर्म करो, मतलब Boolean expression बनाना है इस circuit को देख के, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में बहुत आते हैं। बोर्ड एग्जाम में आपको कोई circuit दे रखा होगा और उससे बोला जाएगा कोई एक्सप्रेशन बनाओ, या फिर कोई एक्सप्रेशन हो सकता है उससे आपको circuit बनाने को दिया जाता है। इस टाइप का क्वेश्चन एक दो जरूर होते हैं हर बार बोर्ड एग्जाम में। ओके, तो एक्सप्रेशन को बनाने के लिए यहाँ से चेक करेंगे, देखिए यू है और यू पास हो रहा है नॉट गेट से, तो यहाँ हो जाएगा यू बार, ठीक है, यहाँ बन जाएगा यू बार इस तरीके से, और यहाँ से जा रहा है बी, ठीक है, तो यू बार और बी पास हो रहे हैं आपके और गेट से, तो यहाँ पर आ जाएगा यू बार प्लस बी, ठीक है, इस तरीके से बन जाएगा। ये यू है, ठीक है, थोड़ा सा ऐसा बन गया है मुझसे, यू है ये। ओके, तो यू बार प्लस बी ये एक्सप्रेशन यहाँ पे बन जाएगा आपका। ओके, इसके बाद देखिए यहाँ से बी आ रहा है और बी का देखिए यहाँ पे नॉट गेट से पास हो रहा है, तो यहाँ हो जाएगा बी बार, ठीक है, इस तरीके से बी बार बन जाएगा। एंड यहाँ पर डब्लू, देखिए डब्लू पास हो रहा है नॉट गेट से, तो आ जाएगा डब्लू बार, ठीक है, इस तरीके से डब्लू बार हो जाएगा। और बी बार डब्लू बार पास हो रहा है और गेट से, तो यहाँ हो जाएगा ये देखिए बी बार, ये बी इस तरीके से बना देता हूँ, B, B bar and plus W bar, ठीक है, इस तरीके से आपका आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे दो एक्सप्रेशन बन गए हैं, U bar plus B and B bar plus W, and इन दोनों को पास किया गया देखिए एंड गेट से। तो फाइनल एक्सप्रेशन क्या बनेगा देखिए, U bar plus बी, ठीक है, एंड आ जाएगा यहाँ पे डॉट, क्योंकि आपका एंड गेट लगा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे बीच में डॉट रहेगा। उसके बाद में आ जाएगा बी बार, ठीक है, और फिर आ जाएगा आपका डब्लू बार। ओके, इस तरीके से डब्लू पे बार रहेगा। तो ये हमारा हो जाएगा इसका फाइनल एक्सप्रेशन। ओके, तो इस तरीके से आपको फाइनल आउटपुट लिख देना है। ये आउटपुट आएगा हमारा फाइनल, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, देखिए मैं यहाँ पे आपको दिखा भी देता हूँ क्या आउटपुट इसका आ रहा है। ओके, ये देखिए यू बार प्लस बी, उसके बाद में आ रहा है डॉट, उसके बाद में आ रहा है बी बार डब्लू बार। ओके, इस तरीके से हमारा ये मैच कर गया। चाहो तो इसको ब्रैकेट में रख सकते हो इस तरीके से, जैसे यहाँ पे लिखा है। ओके, आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से Circuit से एक्सप्रेशन को बनाना है। तो चलिए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं जल्दी से इसका, जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर हो जाए। ये रहा देखिए सेकंड Circuit, ठीक है, ये हमारे पास Circuit है, इससे हमें बोला गया है एक्सप्रेशन बनाना, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन नहीं लिखा है मैंने, लेकिन यहाँ पे हमें एक्सप्रेशन बनाना है। ओके, तो किस तरीके से बनाएंगे चलिए चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ए है जो कि पास हो रहा है हमारा नॉट गेट से, तो यहाँ पे हो जाएगा ए बार, ठीक है, यहाँ आ जाएगा ए बार। इसी तरीके से बी, तो बी पास हो रहा है तो यहाँ पे हो जाएगा बी बार, ठीक है, यहाँ पर आ जाएगा बी बार इस तरीके से। ओके, और ये दोनों पास हो रहे हैं कौन से गेट से, ठीक है, एंड गेट से, तो ये हो जाएगा हमारा ए बार, ठीक है, और डॉट यहाँ पे ए है ये, ठीक है, डॉट बी बार, ठीक है, इस तरीके से दोनों बार लग जाएंगे। इसके बाद देखिए यहाँ से ए आ रहा है, ठीक है, बिना बार के ये, और यहाँ से सी जा रहा है, ठीक है, तो क्या होगा, दोनों पास हो रहा है हमारे एंड गेट से, तो यहाँ पे बन जाएगा आपका ए डॉट सी, ठीक है, इस तरीके से बन जाएगा क्योंकि बार लगा हुआ नहीं है किसी पे भी, ठीक है। और इसके बाद में ये दोनों पास हो रहे हैं किससे, और गेट से, तो हमारा फाइनल एक्सप्रेशन क्या बनेगा, फाइनल एक्सप्रेशन बन जाएगा हमारा ए बार, ठीक है, डॉट बी बार, ठीक है, और यहाँ लग जाएगा बीच में प्लस क्योंकि और गेट से पास हो रहे हैं दोनों, तो आ जाएगा ए ए डॉट सी, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से मैं लिख रहा हूँ, आप लोग समझ जाना, माउस थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है, अभी मैं आपको प्रॉपर आंसर दिखाता हूँ इसका। देखिए यहाँ पे आंसर दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखिए A bar B bar plus A dot C, ठीक है, ये हमारा मैच कर गया है यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से ही हमें सॉल्व करना है। तो जब भी आपको इस तरीके से Circuit दे रखा हो और बोला जाए आपको कि आपको एक्सप्रेशन फॉर्म करना है, तो आपको इसी तरीके से करना होगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। इसी तरीके से आपके क्वेश्चन आते हैं कि Circuit दे रखा होगा तो आपको एक्सप्रेशन बनाना होगा, या फिर आपको एक्सप्रेशन दे रखा होगा उससे आपको बोला जाएगा कि Circuit ड्रॉ करो। ओके, आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों को कन्फ्यूजन रह जाए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। सो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे डी मॉर्गन थ्योरम को और कुछ बूलियन लॉ हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। So student, that's it for this video, thanks for watching.